की एक खदान पर शनिवार को दो मजदूरों की मलबे में दबने से मौत हो गई थी। उक्त मामले में मृतकों के परिजन और मजदूर यूनियन के लोग 21-21 लाख रुपए के मुआवजे की मांग को लेकर आज सोमवार को उपखंड कार्यालय मकराना के बाहर धरने पर बैठे थे। रविवार को खान मालिक की ओर से मृतकों के परिजनों को 15-15 लाख रुपए मुआवजा देने की सहमति दी गई, लेकिन मजदूर यूनियन के लोगों और मृतकों के परिजनों को मुआवजा राशि उचित नहीं लगी और उन्होंने कल रविवार को उपजिला चिकित्सालय में मोर्चरी के बाहर खान मालिकों का विरोध किया। इस दौरान मकराना विधायक रूपाराम मुरावतिया भी प्रदर्शन में शामिल हुए। आज उन्होंने उपखंड कार्यालय के बाहर धरना दिया। मजदूर यूनियन के प्रतिनिधियों द्वारा बताया कि जब तक खान मालिकों द्वारा मजदूरों को 21-21 लाख रुपए का मुआवजा नहीं दिया जाता, तब तक धरना जारी रहेगा और शव भी मोर्चरी में ही रहेगा।